नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। बच्चे हो या बड़े, हम सभी को पानी पूरी खाना तो बहुत ही पसंद है। तो मैंने सोचा आज बनाते हैं लहसुन के फ्लेवर वाली पानी पूरी, यानी कि जो ये पानी पूरी का पानी है वो हम लहसुन के फ्लेवर का बनाएँगे और ये इतना बढ़िया लगता है ना। तो सबसे पहले हम पानी बनाएँगे, उसके लिए ना यहाँ पर आपको 20 से 25 लहसुन की कलियों को छील कर डाल देना है, आधी इंच अदरक के टुकड़े को डाल देना है, 2 से 3 हरी मिर्ची, थोड़ा सा जीरा, इसी के साथ थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़े से धनिया के पत्ते और 1 कप जितना पानी डाल दे और इसे ढककर अच्छे से पीस लेना है। ये बहुत ही स्पाइसी और tasty पानी बनता है। और यहाँ पर ना अब इसे आपको छान लेना है और बहुत ही सिंपल सा भी है। तो देखिए छानने के बाद अब इसके अंदर मैं पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिक्सर जार में से मिक्स करके ही मैंने पानी डाला है और इसे हमें अच्छे से छान लेना है। तो इसके अंदर ना मैंने टोटल 2 ग्लास जितना, जो मीडियम साइज़ के ग्लास आते हैं ना, तो 2 ग्लास जितना मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है और इसे हमने अच्छे से इस तरह से छान लिया है। छानने के बाद आप देख सकते हैं ये जो लहसुन के फ्लेवर का पानी है वो बनकर तैयार है। अब इसको और चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर नमक डालेंगे, काला नमक, और इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और एक ख़ास इंग्रेडिएंट है वो है मसाला बूंदी, तो ये डालना बिल्कुल भी ना भूलें पानी के अंदर। और थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे और इसे हम अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। लीजिए तैयार है ये बढ़िया सा लहसुन के फ्लेवर का पानी। और अब मसाला बना लेंगे, वो तो आप चने वाला भी बना सकते हैं, प्याज वाला भी, या सिंपल आलू का। मैं तो सिंपल आलू का ही बनाती हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर देखिए 2 से 3 उबले हुए आलू ले लिए, जिसे मैंने छील लिया और हाथों से मसल लिया है। स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़े से धनिया के पत्ते डालकर मिला लीजिए। मैं बहुत ही सिंपल मसाला बनाती हूँ। आप चाहे तो इसके अंदर पके हुए काले चने भी डाल सकते हैं, बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं, जैसा आपको मसाले और जितने आपको इसके अंदर चीज़ें डालनी है आप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल मसाला बना लिया और अच्छे से मिलाकर देखिए हमारा ये पानी पूरी के लिए मसाला भी तैयार है, पानी भी तैयार है। और ये देखिए रेडीमेड पानी पूरी आती है। पानी पूरी देखिए इस तरह से इसकी पूरियाँ आती है मार्केट में, काफ़ी आसानी से मिल जाती है। बस आपको अच्छा तेल गरम कर लेना है, उसके अंदर ये पूरियाँ डाल देनी है और देखिए ये साइज़ में डबल हो जाएगी। आप चाहे तो वो रेडीमेड जो पानी पूरी आती है वो भी आप लेके आ सकते हैं। मैंने यहाँ पर फ्राई कर ली है और अच्छे से ये फ्राई हो जाती है और इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो लीजिए तैयार ये बढ़िया सी garlic flavour की पानी पूरी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पर बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगी। ये बहुत ही Spicy और tasty पानी होता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.